हेलो साथियों, एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। Video number 75, one video one topic. आज का टॉपिक होगा rational number, और वो भी कुछ अलग, यानी दो rational numbers के बीच में rational number फाइंड करना। जैसे अगर मैं आपसे एक छोटी सी बात पूछूँ तो वो क्या है कि संख्या दो और पांच के बीच में कुल कितनी संख्याएं होंगी। तो आप सभी के दिमाग में आ रहा होगा कि दो और पांच के बीच में जो संख्याएं हैं वो कुछ इस तरीके से हैं। जैसे यहाँ पर मैंने दो लिख दिया, यहाँ पर पांच लिख दिया, तो आप कहोगे कि इसके बीच में तीन है और चार है, है ना? ये तो आप कहोगे, बहुत सिंपल है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि दो व तीन के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं होंगी, तो आपको बड़ा ऑड लगेगा। आप सोचोगे कि भाई साहब दो और तीन, इसके बीच में तो कुछ होता ही नहीं है। होता है। अगर मैं कहूं कि इनके बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, अनलिमिटेड, जिनको आप नहीं गिन सकते हो, तो कैसे लगेगा? अजीब सा लगेगा ना? बिल्कुल सही बात है। वही मैं आज आपको दिखाऊंगा कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में आप परिमेय संख्याएं कैसे निकाल सकते हैं, कैसे फाइंड कर सकते हैं दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या। ठीक है, वीडियो को पूरा अंत तक देखना है, अगर सीखना है तो बीच में छोड़ के नहीं जाना है। जैसे एक तो छोटा सा व्यवहारिक तरीका बताऊं तो वो समझिए कि जैसे दो है और तीन है ना, जरा ये बताओ मुझे, ये दो है, ये तीन है। अब ये बताओ दो के बाद में 2.1 हो सकता है कि नहीं? हो सकता है कि नहीं बताओ? हाँ, 2.1 हो सकता है, 2.2 हो सकता है, ऐसे डॉट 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 2.8 हो सकता है, फिर 2.9 हो सकता है, फिर 3 हो सकता है। इसका मतलब जानते हो? बताता हूं। मान लीजिए ये क्या है, ये मान लीजिए दो रुपया है, दो रुपया है ना, मान लीजिए, ठीक है, रुपया मानिए, रुपया का ही जिंदगी में बहुत बड़ा रोल होता है। तो ये दो रुपया दस पैसा है, दो रुपया बीस पैसा, फिर दो रुपया तीस पैसा, दो रुपया चालीस, दो रुपया पचास, ऐसे ऐसे करके करके दो रुपया अस्सी पैसा, दो रुपया नब्बे पैसा, फिर तीन रुपया। ये तो हो सकता है ना। तो आप कहोगे अच्छा, तो दो परिमेय संख्याओं के बीच में ये एक से लेकर के नौ तक, यानी नौ परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, यानी दो और तीन के बीच में नौ संख्याएं हो सकती हैं। लेकिन ये बिल्कुल सही नहीं है, ये भी गलत है। ये गलत क्या है बताता हूं तुम्हें। देखो अब इन्हीं सिर्फ दो को ले लो, दो रुपया और दो रुपया दस पैसा। देखो मैं आपको कंसेप्ट समझा रहा हूं भैया, तो पूरा अंत तक देखना, अभी मेन सवाल पे नहीं जा रहा हूं, ठीक है। एक चीज समझना कि अनंत परिमेय संख्याएं होती कैसे हैं। ये दो रुपया है, मैंने इसके बीच में कहा था कि इसके बाद दो रुपया दस पैसा है, कहा था ना आपको। एक चीज मैं आप ये भी कह सकता हूं कि दो रुपया के बाद दो रुपया एक पैसा भी हो सकता है कि नहीं हो सकता है? हाँ, दो रुपया दो पैसा भी हो सकता है, फिर ऐसे डॉट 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 दो रुपया तीन पैसा, चार पैसा, पांच पैसा, छह पैसा, तब जाके दो रुपया दस पैसा होगा। तो भाई साहब इसके बीच में भी नौ संख्या हो गई। अब बताओ, हो गई ना?
हाँ? इन दोनों के बीच में भी अभी ऐसे नौ निकाल के दिखाऊँगा मैं आपको। और फिर जो आएगा उनके बीच में भी ऐसे ऐसे करके ना परत दर परत तुम खोलते जाओ, उनके बीच में परिमेय संख्या निकलती जाएँगी, क्योंकि संख्याएँ छोटी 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 पॉइंट में बढ़ती जाती हैं। और किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में आप अनंत परिमेय संख्याएँ निकाल सकते हैं। इसका सही जवाब यही है कि किसी भी दो परिमेय संख्या के बीच में इन्फिनिट रेशनल नंबर होता है। ठीक है? सवाल ये है कि निकालते कैसे हैं? तो ये तो ये भी तरीका था जो मैंने आपको दिखा दिया। अगर आपको पाँच परिमेय संख्या निकालना है दो और तीन के बीच में तो आप उनको लिख सकते हो। ठीक है? बात समझ में आई? लेकिन मैं एक नॉर्मल सा स्पीड वाला तरीका बता रहा हूँ जिसमें आप आराम से कर पाएँगे, क्योंकि इसमें थोड़ा दिमाग ज़्यादा लगाना पड़ता है, जो अभी किया। हाँ, थोड़ा सा आसान वाला रहेगा, दिमाग का प्रयोग कम होगा और आप तेज़ी के साथ आगे भागेंगे। आओ देखते हैं उसको कैसे करते हैं। देखिए, संख्या दो और तीन के बीच में ना, सबसे पहले आप दो लिखेंगे और फिर लिखेंगे तीन। ठीक है? इसके बीच में क्या करना भैया, Five rational number आपको फाइंड करने हैं। तो आप इसे टू अपान वन कर दोगे, इसको थ्री अपान वन कर दोगे। ठीक है? तो कितना हो गया ये, जो भी था वही हो गया, पी अपान क्यू के रूप में मैंने लिख दिया। अब क्या करना है, हमें कितने परिमेय संख्या फाइंड करना था, पाँच, पाँच करना था। समझना है यहाँ पे, ये स्टेप फर्स्ट हो गया, याद रखना। क्या है ये स्टेप फर्स्ट, हमने क्या किया, उनको अंश और हर के रूप में लिख लिया पी अपान क्यू के रूप में, लेकिन कंडीशन ये है कि उनका हर बराबर होना चाहिए, क्योंकि इसमें दोनों का हर ऑलरेडी बराबर है। अगर वो संख्या भिन्न में दी होती तो उसको बराबर करना पड़ता है। ठीक है, तो बराबर है। सेकंड स्टेप में क्या करोगे भाई साहब, हमें जितनी परिमेय संख्या निकालनी है, जितनी निकालनी है उससे एक अधिक करके ऊपर और नीचे दोनों में गुणा करोगे। ठीक है, ये आएगा बारह बटा छह। इधर भी वही करोगे, तीन बटा एक, पांच निकालनी थी तो छह से गुणा करोगे, किससे करोगे, छह से, बराबर आएगा ये अठारह बटा छह। ठीक है, बात को समझते जाओ अच्छे से, बढ़िया से। कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी हो तो मुझे बता देना। हम्म, चलो ये हो गया। अब यहाँ पे समझना, बात को समझते जाओ अच्छे से। ठीक है, ये हो गया। हमें क्या करना था, पाँच परिमेय संख्या निकालनी थी। हम एक काम कर सकते हैं, क्या है पता, इन दोनों को थोड़ा सा दूरी कर दीजिए, उचित दूरी बना दीजिए इसमें। अभी देखिए आंसर आ जाएगा दौड़ के, देखते रहो बस ऐसे। देखो बारह बटा छह के बाद तेरह बटा छह होगा, बोलो होगा कि नहीं, चौदह बटा छह होगा, पंद्रह बटा छह होगा, सोलह बटा छह होगा, हाँ सत्रह बटा छह होगा, और उसके बाद अठारह बटा छह होगा ही। तो ये देखो पाँच परिमेय संख्याएँ कितनी आराम से निकल गई, बोलो निकल गई कि नहीं।
एक ये भी तरीका था, एक चीज और याद रखना कि अगर कोई भी एग्जामिनर ये वाला आंसर कह रहा सही है तो वो गलत नहीं है। कोई बच्चा अगर निकाला है दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या ये वाला, तो ये भी सही है। जो मैंने अभी बताया था वो भी सही था, उसको भी कोई गलत नहीं कर सकता है, ठीक है। तो अनंत परिमेय संख्या होती भाई साहब, जैसे मान लीजिए कहा जाए कि कोई एक इंसान है जिनके सात लड़के हैं, ठीक है, तो कोई कहीं किसी फंक्शन में नाम पूछ ले, भाई फलाने के दो लड़कों का नाम बताओ, आपने कोई दो का नाम बता दिया, एकदम छोटके वाले का बता दिया, एकदम बड़के वाले का बता दिया। फिर वहीं कोई एक और भी था जो उसी सवाल का जवाब दिया, उसने मझलके का उसके बाद वाले का बता दिया। क्या उसका उत्तर गलत था? नहीं था गलत ना। क्यों? क्योंकि उसने पूछा था सिर्फ दो, और उस बंदे के ऑलरेडी सात लड़के थे। तो दो लोगों ने जवाब जो दिया, दो दो लड़कों का दिया, दोनों अलग अलग लड़कों का जवाब दिया, दोनों का जवाब अलग था, लेकिन उत्तर तो सही था कि नहीं? क्योंकि उसके तो सात लड़के हैं ना, तो चारे का तो नाम बताया। अभी अगर कोई तीन लोग और पूछे, वो तीनों लोग भी अलग अलग नाम बता सकते हैं। तो इस तरीके से किसी का उत्तर मैच नहीं करेगा, सबका अलग होगा, लेकिन उत्तर तो सबका सही है ना, क्योंकि फलाने के सात लड़के हैं ऑलरेडी और सातों का नाम वही बता रहे हैं अलग अलग। बात समझ में आया ना? तो वैसे बच्चे कहते हैं ना ये आना अलग आ रहा है, वो तो अलग आ रहा है, कैसे अलग आ रहा है? भाई साहब जब अनलिमिटेड होता है तो अलग तो आएगा ना, हाँ अलग आएगा, लेकिन तरीका होना चाहिए, ये नहीं कि बिना किसी तरीके के कुछ हो बता दिए, तो तरीका सही होना चाहिए, ठीक है। एक चीज इसमें और समझना, वो क्या है कि इनके बीच में परिमेय संख्या हो गया। मैं आपको ये बताना चाहता था क्या है कि ये चीज इधर देखो, दो व तीन के बीच में जो परिमेय संख्या मैंने आपको बताया था, एक 2.1 होगा, एक 2.2 होगा, तो इनको हम टू अपान वन, इनको हम ट्वेंटी वन अपान टेन, ये ट्वेंटी टू अपान टेन, ये ट्वेंटी थ्री अपान टेन, ऐसे करते करते ट्वेंटी नाइन अपान टेन और ये थर्टी अपान वन, इसको ऐसे भी कर सकते हैं। आप समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, ये सभी इनके बीच में ही संख्या मानी जाती है। फिलहाल ये चीज अभी मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, मैंने आपको जो समझाया वो चीज आप समझ चुके हो ना। इस तरीके से आप इनको करेंगे, ठीक है, इस तरीके से आप इनको करेंगे। एक चीज और समझना है यहाँ पे, ये क्वेश्चन है जिसे आप खुद से करोगे, होमवर्क है। आप लिखो, संख्या सात व आठ के बीच कितनी परिमेय संख्या निकालोगे? तीन परिमेय संख्या निकालना, और ग्यारह व बारह के बीच सात परिमेय संख्या निकालना, चौदह व सोलह के बीच नौ परिमेय संख्या निकालना। ये होमवर्क है आपके लिए, ठीक है बच्चों। सत्ताईस तारीख शाम से या अट्ठाईस तारीख सुबह से मैं आपकी लॉन्ग क्लासें लाइव करूंगा। अभी इस समय काफी बारात चल रही, लोगों की काफी शादियां हो रही हैं और मुझे ना चाहते हुए भी कुछ ऐसे पड़ जाती हैं शादियां जिन्हें अटेंड करना ही पड़ता है, तो इसलिए काफी डिस्टर्बेंस हो जाता है, क्योंकि दूरी पड़ जाती है जहां शादी अटेंड करने के लिए सौ किलोमीटर, दो सौ किलोमीटर, तीन सौ किलोमीटर तो जाना आना पड़ जाता है, क्योंकि अपना नेटवर्क काफी लंबा है, आपको पता है, है ना, तो उसमें वक्त लग जाता है। और फिर अगर आप ड्राइविंग करके जा रहे हो तो तीन सौ किलोमीटर आ रहे हो, फिर हिम्मत नहीं होती कुछ और करने का, समझ रहे हो, क्योंकि मेहनत लगती है, दिमाग हाथ पैर सब चलता रहता है, है ना। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। पूरा full course PVRstudy app पर उपलब्ध है, एक बार इंस्टॉल करें और देखें। कोई भी विचार है, कोई भी बातें हैं, कोई सुझाव शिकायत है, आप कमेंट करिए, मैं आपको बताऊंगा, रिप्लाई करूंगा। नीचे नंबर चल रहे हैं, संपर्क करिए।